नमस्कार, सुलगता सवाल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। बंगाल के हजार करोड़ के शिक्षक भर्ती घोटाले में आखिरकार जज साहब का इशारा सही साबित हो गया है और सीबीआई के जाल में बड़ी मछली फंस गई है। दरअसल सीबीआई अब mamata banerjee के राइट हैंड और उनकी कैबिनेट में नए मंत्री को सलाखों के पीछे पहुंचाने वाली है। इस खबर के सामने आते ही बंगाल में बवाल छिड़ गया है। दरअसल जज साहब ने ऐसा खुलासा कर दिया है जिससे बंगाल में टीएमसी की नींद उड़ गई है। और तो और mamata banerjee इतनी बेचैन हो गई हैं कि खुद अपने चिट्ठे खोलने को भी तैयार हैं। दरअसल पश्चिम बंगाल स्कूल सेवा आयोग ने उन उम्मीदवारों की सूची पहले ही जारी कर दी है जिनके नाम की अवैध रूप से सिफारिश की गई थी। आयोग ने उन उम्मीदवारों की नियुक्ति रद्द करने की अनुमति के लिए Calcutta High Court का दरवाजा खटखटा दिया है। उस मामले में जस्टिस अभिजीत गंगोपाध्याय ने सीधे तौर पर शिक्षा मंत्री के नाम का जिक्र किया था और कहा, शायद पता चल जाए कि माध्यमिक शिक्षा परिषद असल गुनहगार है। अगर बोर्ड कुछ नहीं कर सकता तो शिक्षा मंत्री तो तलब किया जा सकता है। ऐसे में बंगाल की घोटालेबाज गैंग पर अब कई सवाल सुलग रहे हैं।
क्या ममता के शिक्षा मंत्री बसु भी होंगे गिरफ्तार? क्या बंगाल के असली मास्टरमाइंड है Bratya Basu? हाईकोर्ट के जज ने घोटाले पर क्या बड़ी टिप्पणी की? क्या अब ममता के घर पहुंचेगी सीबीआई?
इन सवालों ने बंगाल का सियासी पारा हाई कर दिया है। सबसे ज्यादा टेंशन में तो mamata banerjee आ गई हैं, क्योंकि पहले इस घोटाले में उनके खासम खास ParthaChatterjee को सलाखों के पीछे भेजा गया, जिनकी करीबी के घर नोटों का पहाड़ देखकर ईडी भी डर गई थी। जांच आगे बढ़ी तो टीएमसी एक और विधायक माणिक को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसने न जाने कितने राज इस घोटाले में टीएमसी के खिलाफ उगल दिए। और अब बारी ममता के बेहद करीबी वर्तमान शिक्षा मंत्री Bratya Basu की है। यानी कि जज साहब बार-बार सीबीआई की ओर Bratya Basu की गिरफ्तारी के लिए ही इशारा कर रहे थे, लेकिन सीबीआई ने समझने में थोड़ी सी देरी लगा दी। इसी बीच अवैध अनुशंसाओं की सूची में नामजद नौ लोगों की कोर्ट में पेशी हुई। जज ने उन नौ लोगों की ओएमआर शीट चेक करने की बात कही जिन्हें अवैध तरीके से नौकरी मिली। दरअसल बारह शिक्षकों ने अपनी ओएमआर शीट के समर्थन में हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। न्यायमूर्ति अभिजीत गंगोपाध्याय ने मामले में बारह लोगों को जोड़ने का आदेश दिया। न्यायमूर्ति अभिजीत गंगोपाध्याय ने बारह शिक्षकों को उनकी ओएमआर शीट में हेराफेरी के संबंध में हलफनामा देने का निर्देश दिया। कोर्ट ने बीस दिसंबर तक हलफनामा दाखिल करने का आदेश दिया। वहीं अगली सुनवाई बीस दिसंबर को होगी। हलफनामे में बारह शिक्षक अपने ओएमआर शीट में हेराफेरी की जानकारी देंगे और बताएंगे कि किसके कहने पर ओएमआर शीट में फेरबदल किया गया। वहीं अब आयोग फर्जी तरीके से हुए नियुक्तियों को भी रद्द कर सकता है। आपको बता दें कि लिस्ट में कुल एक सौ चौरासी लोगों में से इक्यासी लोग वर्तमान में काम कर रहे हैं। इनमें से नौ लोगों की पेशी हुई है। हाईकोर्ट ने आदेश दिया है कि आयोग उन नौ लोगों के साथ बैठ करे। अगले हफ्ते तक रिपोर्ट सौंपने का निर्देश भी दिया गया है। कोर्ट ने कहा कि इन नौ की ओएमआर शीट चेक की जाए। जज ने यह भी निर्देश दिया कि इस बात का उचित जवाब दिया जाए कि इन चंद लोगों को बाकी लोगों से ऊपर सिफारिश कैसे मिली, यानी कि इन लोगों को नौकरी किसके कहने पर दी गई, कौन इसका आका था और किसे इन्होंने पैसा पहुंचाया। तो इशारा सीधे सीधे ममता के वर्तमान शिक्षा मंत्री Bratya Basu पर है। अब कैसे वर्तमान मंत्री इस घोटाले में फंसे, चलिए ये भी आपको बताते हैं। दरअसल राज्य के शिक्षा सचिव मनीष जैन ने इस घोटाले में तगड़े तगड़े खुलासे किए और न्यायाधीश अभिजीत गांगुली की एकल पीठ में स्वीकार किया कि अवैध रूप से नियुक्त किए गए लोगों को जब नौकरी से बर्खास्त करने का फैसला हाईकोर्ट ने दिया था, तब उन्हीं लोगों के लिए अतिरिक्त पद बढ़ाकर उन्हें दोबारा नियुक्त करने का फैसला खुद मंत्रिमंडल ने लिया था। इसके बाद न्यायाधीश ने कहा कि मंत्रिमंडल के फैसले की कॉपी दीजिए। जो लोग घूस देकर बिना परीक्षा दिए या बिना पास हुए शिक्षक बन गए, उन्हें शिक्षक बनाए रखने का फैसला मंत्रिमंडल कैसे ले सकता है। न्यायाधीश ने कहा कि आज तक क्या कभी ऐसा हुआ है कि अयोग्य लोगों को या अवैध तरीके से नियुक्त हुए लोगों की नौकरी बचाए रखने का फैसला मंत्रिमंडल लेता है? ये कैसा शासन है? मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि कोई भी मंत्रिमंडल अवैध लोगों की नौकरी बचाने का फैसला कैसे ले सकता है। ये भारतीय संविधान के बिल्कुल उलट है। ये बहुत ही गंभीर मसला है, सिर्फ बंगाल के लिए नहीं बल्कि पूरे देश के लिए ये चिंताजनक है। कोर्ट ने इस मुद्दे पर ना सिर्फ चिंता जताई बल्कि ये भी कहा कि जब राज्य की कमान सही आदमी के हाथ में नहीं होगी तो कैसे राज्य का विकास होगा। सोचने वाली बात तो यही है कि जब कैबिनेट ही घोटाले के फैसले ले रहा हो तो शासन कैसे बिना भ्रष्टाचार के चल सकता है। इसी को लेकर न्यायमूर्ति गंगोपाध्याय ने तीखी नाराजगी जताई थी और सीबीआई जांच का आदेश ये कहते हुए दिया था कि अवैध लोगों की नौकरी बचाए रखने के लिए कौन से मास्टरमाइंड लोग काम कर रहे हैं, उनका नाम पता लगाकर कोर्ट को बताएं। इस मामले में उन्हें राज्य के शिक्षा सचिव को तलब किया गया था, लेकिन शिक्षा सचिव जो राज खोले उसे सुनकर तो जज साहब के भी होश उड़ गए, क्योंकि शिक्षक सचिव ने साफ-साफ शब्दों में बताया कि मंत्रिमंडल की बैठक में अतिरिक्त रिक्त पद तैयार करने के फैसले हुए थे। उसके बाद ऊपर से पद सृजित करने के लिए आदेश था। शिक्षा मंत्री Bratya Basu ने इस मामले में निर्देश दिया था, यानी कि ममता के नेता घोटालेबाजों की गैंग कुर्सी पर बैठकर चला रहे हैं, नोटों से अपनी तिजोरियां भर रहे हैं, नौकरी के लिए योग्य लोगों की बलि चढ़ा रहे हैं और अयोग्य लोगों को नौकरियां बांटकर काली कमाई कर रहे हैं।
लेकिन उनके चिट्ठे खुलने पर जज साहब भी हैरान हैं। अब खबर यह है कि जज साहब ने जरूरत पड़ने पर वर्तमान शिक्षा मंत्री Bratya Basu को कोर्ट तक लाने की बात तक कह डाली है। यानी कि अब ममता सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो गई है, क्योंकि अब कभी भी ममता के चहेते शिक्षा मंत्री की गिरफ्तारी हो सकती है, क्योंकि जज साहब का इशारा यही है कि घोटाले के इस खेल का मास्टरमाइंड वर्तमान शिक्षा मंत्री Bratya Basu ही है, क्योंकि उनके खिलाफ मिले सबूत बहुत कुछ बयां कर रहे हैं। वहीं जज साहब ने तो ममता सरकार की इस हरकत के खिलाफ चुनाव आयोग जाने की भी धमकी दे डाली थी। कहा था कि जो सरकार पद का दुरुपयोग कर रही है, संविधान की धज्जियां उड़ा रही है, उस पार्टी की मान्यता रद्द होनी चाहिए, जिसके लिए बाकायदा उन्होंने कहा था कि वो चुनाव आयोग जाकर ना सिर्फ पार्टी की मान्यता रद्द करने के लिए कहेंगे, बल्कि चुनाव चिन्ह पर भी रोक लगवाएंगे और जल्द ही जज साहब ये कदम भी उठा सकते हैं। यानी अब mamata banerjee और उनकी सरकार के सारे काले चिट्ठे बाहर आ चुके हैं। ये लोग सत्ता की आड़ में जनता को लूट कर अपनी तिजोरियां भर रहे हैं और mamata banerjee कहती हैं कि उन्हें इस घोटाले के बारे में जानकारी तक नहीं है। हैरानी होती है ये सुनकर, क्योंकि कैबिनेट में फैसले होते हैं, ममता के मंत्री फैसलों पर मुहर लगाते हैं, तो कैसे ये माना जाए कि ममता को जानकारी नहीं थी? इससे तो यही सवाल उठता है कि कहीं पैसे बंडल ऊपर तक तो नहीं गए हैं। खैर, जल्द ही इस केस में बड़ा खुलासा होने वाला है। ममता के मंत्री फैसलों पर मुहर लगाते हैं, तो कैसे ये माना जाए कि ममता को जानकारी नहीं मिली थी? इससे तो यही सवाल उठता है कि कहीं पैसों का बंडल ऊपर तक तो नहीं जाता। खैर, जल्द ही इस केस में बड़ा खुलासा होने वाला है और ममता की दहलीज पर सीबीआई ईडी पहुंचने वाली है। सुलगता सवाल में आज के लिए बस इतना ही। नए मुद्दे के साथ आपके सामने फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए Capital TV. जय हिंद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।